Hello everyone, welcome back to Rana Academy. तो जैसे आप जानते हैं क्लास टेंथ ICSE Chemistry के जो Previous Year Questions हैं वो हम डिस्कस कर रहे हैं और Acids Bases Salts के अब तक मैं पांच वीडियोस डाल चुका हूं। आज का वीडियो और एक और वीडियो, बस इसमें हमारे सारे Previous Year Question Acid Bases and Salts के खत्म हो जाएंगे। अब मैं भी क्या करूं, क्वेश्चन है ही बहुत ज्यादा और एक ही क्वेश्चन को एक्सप्लेन करने में टाइम लग रहा है और मैं नहीं चाहता कि वीडियो बहुत लंबी बने, इस वजह से मैं आप लोगों के इतने पार्ट्स बना देता हूं। और हाँ, अगर आप इस चैनल में नए हो तो पहले जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसको आप लाइक करें, शेयर करें और हाँ, ऊपर जितने भी चैनल और जो पेजेस दिए गए हैं उनके जो लिंक से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। सो देखिए बेटा, आज के लेक्चर के अंदर हमने क्वेश्चन नंबर 26 से स्टार्ट तो करना है, बट ये फोर मार्कर क्वेश्चंस है आपके। मैं एक बात आपको पहले अच्छे से क्लियर कर दूं कि आज के लेक्चर के अंदर ना ज़्यादातर हमने रिएक्शंस ही करनी है, लेकिन एक बात ये भी बात क्लियर है कि क्योंकि ये Previous Year Question है और, और ये वाले क्वेश्चन आपके आए हैं, इसका मतलब ये जो रिएक्शंस है बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शंस है। इन रिएक्शंस को अच्छे से लिख लिख के प्रैक्टिस करना, और मुझे पूरा यकीन है कि अगर आप अच्छे से इसको लिख लिख के प्रैक्टिस करोगे तो आप फाइनल एग्जाम के अंदर बहुत ही अच्छा स्कोर करने वाले हो। तो अब देखिए इसको कैसे करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास आता है कि write the equation for the laboratory preparation of the following salt using the sulphuric acid. अब वो कहता है कि आयरन टू सल्फेट है from iron, copper sulphate from copper, lead sulphate from lead nitrate और साथ में sodium sulphate from the sodium carbonate. बहुत ही सिंपल है, जो जो बोला गया है एच टू एस ओ फोर से आपने रिएक्ट करवाना है। तो देखिए आयरन को अगर आप एच टू एस ओ फोर से रिएक्ट करवाते हो तो ये जो आयरन है ये हाइड्रोजन को करता है, अ, रिप्लेस और हाइड्रोजन को लिबरेट कर देता है। कॉपर सल्फेट में अगर कॉपर की बात करूं तो कॉपर को कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्ट कराना पड़ता है और कराने से क्या होता है, एक तो कॉपर सल्फेट बनेगा ही, साथ में पानी और सल्फर डाइऑक्साइड भी आपका बनता है। ऐसे मैं आपको बता रहा हूं, अ, लेड सल्फेट को अगर आपने बनाना है फ्रॉम लेड नाइट्रेट, तो लेड नाइट्रेट को जैसे सल्फ्यूरिक एसिड से आप रिएक्ट करवाओगे तो उस कंडीशन में क्या होता है आपके पास, एक तो आपका लेड सल्फेट तो बनेगा ही बनेगा, बट साथ ही साथ आपका नाइट्रिक एसिड भी तैयार हो जाता है। सोडियम सल्फेट की बात करें सोडियम कार्बोनेट से, तो सोडियम कार्बोनेट के केस में ये स्पेशल केस होता है, इसको हमेशा याद रखा करो। अगर सोडियम कार्बोनेट से अगर आपने सोडियम सल्फेट डायरेक्टली बनाना है तो टेम्परेचर ग्रेटर देन 200 डिग्री सेल्सियस आपको रखना है। तो ये छोटी-छोटी बातें हैं, बट मैं रिएक्शन के थ्रू भी एक बार आपको समझा देता हूं। तो सबसे पहले देखिए आयरन, आयरन को मैंने सल्फ्यूरिक एसिड से करवाया रिएक्ट, देख सकते हो आयरन ने हाइड्रोजन को कर दिया रिप्लेस और यहां पर आपके हाइड्रोजन मिल रहा है, साथ में एफ ई एस ओ फोर है। जब मैं कॉपर को कॉन्सेंट्रेटेड, देखो कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड से मिलाता हूं तब जाके कॉपर सल्फेट, पानी और सल्फर डाइऑक्साइड बनता है।
अगर मैं लेड नाइट्रेट को सल्फ्यूरिक एसिड से मिलाता हूं तो जैसे कहा था कि लेड सल्फेट तो बनेगा बनेगा, बट साथ में नाइट्रिक एसिड भी तैयार होता है। और लास्ट वाला मैंने क्या कहा था कि अगर सोडियम कार्बोनेट लोगे और उसको H two S O four से रिएक्ट करवा रहे हो, अगर तो टेम्परेचर 200 डिग्री सेल्सियस है तभी सोडियम सल्फेट बनता है, अगर कम हो गया तो फिर इसमें H आ जाएगा, मतलब N A two H S O four, ठीक है। तो बाइसल्फेट बेसिकली वो आपका बनता है। तो हमें, हमें वो नहीं बनाना है, हमें यही बनाना है, इस वजह से ग्रेटर देन 200 डिग्री सेल्सियस रखेंगे। साथ में पानी और कार्बन डाइऑक्साइड है ही है। आई होप आपको ये वाला क्वेश्चन अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। चलिए आपको लेके चलता हूं क्वेश्चन नंबर 27 में। अब क्वेश्चन नंबर 27 में कहता है कि write the balance equation from the preparation of the following compounds as a major product. तो मेजर प्रोडक्ट ये बनना चाहिए आपका, आयरन से ही आपने बनाना है, ओनली वन अदर सब्सटेंस, ठीक है, एक और सब्सटेंस ले लो और ये बना दो। तो पहले वो कह रहा है कि यार, अ, जैसे कि आयरन टू क्लोराइड, तो आयरन टू क्लोराइड के लिए के लिए आप एक काम करोगे, आयरन को हम एच सी एल के साथ रिएक्ट करवा देंगे। तो आयरन जो है वो क्या करेगा, अ, हाइड्रोजन को कर देगा रिप्लेस और, अ, क्लोरीन के साथ मिलके बन जाएगा आयरन क्लोराइड। तो देखिए ये रहा वो आपका आंसर। डाइल्यूट फॉर्म में ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप डाइल्यूट लिखोगे और आपका आंसर आ जाएगा। लेकिन अगर आप आयरन थ्री क्लोराइड की बात करते हो तो इसके लिए हम गरम गरम आयरन लेते हैं, उसके ऊपर ड्राई क्लोरीन को पास कराते हैं, डायरेक्ट वो सिंथेसाइज मतलब इकट्ठे डायरेक्ट कंबाइन कर जाएगा, जिसकी वजह से आपके पास F E C L three जो है फेरिक क्लोराइड ये आपको मिलता है। इसकी रिएक्शन ये रही, मैंने बताया था आपको, हीटेड आपका आयरन होना चाहिए, ड्राई क्लोरीन होनी चाहिए। आ, जैसे इस ड्राई क्लोरीन को आप इसमें से पास करेंगे तो आपका F E C L three तैयार हो जाएगा। बैलेंस्ड इक्वेशन आपके बिल्कुल सामने है, आप प्लीज इसको जरूर प्रैक्टिस करें। आयरन टू सल्फेट, ऑब्वियस है आयरन को सल्फ्यूरिक एसिड से मिला दूँगा तो मेरे पास यहाँ पे F E S O four plus S two O तैयार होगा। अगर मैं आयरन टू सल्फाइड की बात करता हूँ, बहुत सिंपल है जी, सल्फर से कर दो रिएक्ट, सल्फर से रिएक्ट करके आपके पास आयरन टू सल्फाइड बन जाएगा। तो बस इस तरीके से आपने ये वाला पार्ट कंप्लीट करना था। अब बात करते हैं फाइव मार्कर क्वेश्चंस की। क्वेश्चन काफी है मेरे पास इसमें भी। देखिए सबसे पहले, अब क्वेश्चन है ही बहुत ज्यादा, सीरियसली बहुत ज्यादा, Acids Bases and Salts को लेके क्वेश्चन ही बहुत ज्यादा है आपके, लेकिन चलिए करना तो है ही है। तो match the salt given in column one with their method of preparation given in column two. तो देखिए यहाँ पर आपको बताया गया है कि P B N O three whole twice, मतलब हो गया लेड नाइट्रेट आपने पीबीओ से बनाना है। तो देखिए पहली बात तो ये बेस है, बेस के साथ अगर मैं किसी एसिड को मिलाऊँगा जैसे कि नाइट्रिक एसिड का इस्तेमाल करूँगा तभी जाकर इसमें एन ओ थ्री लगेगा। तो कहने का मतलब है कि ये एक न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है। तो बस इसी तरीके से आपने ये वाले क्वेश्चन को कंप्लीट करना है। तो स्टेप बाय स्टेप रिएक्शन दिखाता हूं, समझाता हूं और कंप्लीट करता हूं। तो पहले हमारे पास है लेड नाइट्रेट फ्रॉम पीबीओ। तो देखिए न्यूट्रलाइजेशन जैसे मैंने कहा था, तो हमारे पास जो, अ, पीबीओ है उसको मैंने रिएक्ट करवाया एच एन ओ थ्री के साथ जो कि नाइट्रिक एसिड है। बाद में फिर सॉल्ट एंड वाटर तो बनेगा ही बनेगा, तो ये आपके पास यहाँ पे बन गया है।
इसके बाद नेक्स्ट है MgCl2 और Mg से, तो सिंपल डिस्प्लेसमेंट है। Mg जो है वो हाइड्रोजन को क्या कर देता है, डिस्प्लेस कर देता है, जिसके चलते हाइड्रोजन लिबरेट तो होगी बट साथ में MgCl2 भी तैयार होगा। FeCl3 plus Fe, है ना, आ, ये आ गया, हाँ ये आपका कॉम्बिनेशन बनेगा बेटा आपका। यस देखा कॉम्बिनेशन क्या होता है ना, जो हीटेड आयरन, ये पता नहीं कितनी बार पूछ लिया यार, बहुत बार पूछ लिया, इसको तो ढंग से जरूर कर लेना, ठीक है ना। तो मेरे पास हीटेड आयरन है, उसको ड्राई क्लोरीन में के थ्रू मैं पास करूंगा, ड्राई क्लोरीन को उसके थ्रू पास करूंगा तो ऑटोमेटिकली आयरन थ्री जो क्लोराइड है वो आपका तैयार हो जाता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, but at the same time मैंने देखा यार आया बहुत बार है यार ये, ठीक है। फिर हमारा फोर्थ पार्ट कहता है सी, अब NaNO3 nitrate बन रहा है फॉर NaOH। अब ये बेस है, बेस के साथ एसिड को रिएक्ट करेंगे तभी ये बनेगा ना, बस वही किया है, बेस को मैंने HNO3 के साथ रिएक्ट करवा दिया, ऑटोमेटिकली न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन के द्वारा मतलब की वजह से सॉल्ट एंड वाटर आपका तैयार हो जाएगा। लास्ट है ZnCO3 from ZnSO4। तो देखिए ये प्रेसिपिटेशन रिएक्शन, क्योंकि प्रेसिपिटेट बन रहा है आपका यहाँ पे, तो आ, क्या करना है आपने, जिंक सल्फेट को हमने सोडियम कार्बोनेट से रिएक्ट कराना है। जैसे हम रिएक्ट करवाएंगे आपके पास जिंक कार्बोनेट साथ में सोडियम सल्फेट तैयार हो जाएगा। तो इस तरीके से आपने इस क्वेश्चन के आंसर देने थे। I hope आपको समझ तो आ गया होगा कि किस तरह से आपने करना है। चलिए अब बात करते हैं 29 नंबर की। मैंने कहा ना आज रिएक्शंस का डे है, रिएक्शन रिएक्शन है। और पता क्या, इसको करने का सबसे बेस्ट तरीका ये भी है कि आपने अपने क्वेश्चन पढ़ लिया, वीडियो कर दो पोज, ठीक है। वीडियो को पोज करने के बाद आपका काम ये होना चाहिए कि पहले खुद सारे रिएक्शंस लिख के देखो, और मैं यहाँ पे आंसर दे रहा हूँ, आप मैच करो। मैच करने के बाद अगर आपको लगेगा नहीं यार हमारा तो बिल्कुल सही है, तो बात ही बन गई, फिर तो टेंशन वाली कोई बात ही नहीं है। इसलिए थोड़ा ढंग से देखना। तो कहता कि name the method use for the preparation of the following salt from the list given below. List आपको दी हुई है और यहाँ पे आपको रिएक्शंस के नाम दिए गए हैं। तो पहले कहता है कि सोडियम नाइट्रेट आपने मुझे बना के देना है। तो देखिए मैंने आपको सारे आंसर सामने लिख के दे दिया है। तो सोडियम नाइट्रेट होता है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, आयरन थ्री के लिए डायरेक्ट सिंथेसिस, डायरेक्ट कॉम्बिनेशन की बात जो मैंने करी थी। लेड क्लोराइड में डबल डिकम्पोजिशन हो जाएगी, जेड सल्फेट में जिंक सिंपल डिस्प्लेसमेंट हो रही है क्योंकि जो उसको डिस्प्लेस कर देगा। Sodium hydrogen sulphate decomposition reaction, हमने ये सब पढ़ा हुआ है एंड I hope आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। बात करते हैं थर्टीएथ नंबर की, कहते हैं give the equation for the preparation of each of the following salt from the starting material given below. ठीक है, तो आपने कॉपर सल्फेट को बनाना है कॉपर टू ऑक्साइड से, तो उसको एसिड से मिला दो क्योंकि ये खुद बेस है, रिएक्ट करेगा तो सॉल्ट एंड वाटर तैयार होगा और यहीं पे आपका कॉपर सल्फेट और पानी बन गया है। आयरन थ्री क्लोराइड मैंने कहा है ये बहुत बार आता है भाई, बहुत बार आता है। तो iron heated iron chlorine, dry chlorine gas मिला दो, बन जाएगा। पता नहीं कितनी बार हमने कर लिया भाई ये।
Potassium sulphate from potassium hydroxide का सोल्यूशन, तो हाइड्रोक्साइड है साथ में सल्फ्यूरिक एसिड तो मिलाना ही पड़ेगा, सल्फेट और कहाँ से आएगा, रिएक्ट कर दीजिए आपको आपका मिल जाएगा answer. Lead chloride from lead carbonate, अब देखो ये इसमें दो इक्वेशन से बतानी है, मैं आपको पहले क्लियर कर दूं, ध्यान से देखो, ये वाला क्वेश्चन भी बहुत रिपीट होता है और आयरन थ्री क्लोराइड जो है ये वाला क्वेश्चन भी बहुत रिपीट होता है आपका, ठीक है। देखिए तो हमारे पास लेड कार्बोनेट है, पहले तो लेड कार्बोनेट को एच एन ओ थ्री से ताकि हमारा नाइट्रेट बन जाए, उस नाइट्रेट को एच सी एल से करके फिर हमारा ये तैयार होता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपने इन क्वेश्चंस के आंसर देने थे। एक बार ढंग से देख लीजिए, बैलेंस करके देख लीजिए और आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। थर्टी वन नंबर, अब ये क्वेश्चन बड़े खतरनाक होते हैं सचमुच में, जैसे इससे ये बनाओ, ऐसे क्वेश्चन मैंने एक बार आपको पहले भी दिखाया था मैंने, है ना, तो आज फिर हम करने वाले हैं। इसके अंदर है Z N S O four, ठीक है, जिंक सल्फेट है। अब जिंक सल्फेट से कार्बोनेट मुझे बनाना है, तो ऑब्वियस है कि मैं इसमें सोडियम कार्बोनेट का इस्तेमाल करूंगा। देखो सिंपल सी बात है, कार्बोनेट बनाना हो, मैं कहता हूँ 99% जगह पे सोडियम कार्बोनेट ही यूज होता है, वो लगाओ अपना आंसर आप आओ पर, सीधी सी बात है। अब हमारे पास क्या क्या है, Z N C O three carbonate है और मुझे नाइट्रेट बनाना है, तो ऑब्वियस है मैं नाइट्रिक एसिड का इस्तेमाल करूंगा, सब मैं पानी और कार्बन डाइऑक्साइड उड़ा दूंगा मैं अपना, ठीक है। अब उसके बाद मुझे बनाना है जेड एन ओ एच, ठीक है। अब इसके अंदर मैं एन ए ओ एच का इस्तेमाल करूंगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड मिला देंगे तो हाइड्रोक्साइड आपका तैयार हो जाएगा। अब देखो बहुत सिंपल है, आराम से करते जाइए, आपका खत्म होता जाएगा। अब मुझे यहाँ से पानी जो है वो निकालना है। अब पानी को निकालने के लिए इसको हम थोड़ा हीटअप कर देंगे, जैसे हीटअप कर देंगे तो हमारे पास जेड एन ओ तैयार हो जाएगा। अब जेड एन ओ को मैं सल्फ्यूरिक एसिड से मिलाऊंगा तभी जाके तो मेरे पास Z N S O four तैयार होगा ना। तो ये जो रिएक्शंस हैं इनके लिंक्स समझो, जैसे कि सल्फेट से मुझे दोबारा सल्फेट बनाना था, एक सर्कल कंप्लीट करना था, तो पहले सल्फेट से कार्बोनेट बनाने के लिए सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट से नाइट्रेट बनाने के लिए H N O three nitric acid का इस्तेमाल होगा, H N O, N O three से ओ एच बनाने के लिए base that is N A O H का इस्तेमाल हुआ, फिर वहां से हमने पानी को लिबरेट किया ताकि जेड एन ओ बन सके। अब उस जेड एन ओ में सल्फ्यूरिक एसिड मिला के दोबारा मैंने उसको, अ, जेड एन एस ओ फोर और एच टू ओ बना दिया। बहुत ही सिंपल है, आराम से आप कर पाएंगे, पक्का कर पाएंगे, देख लेना आप। फिर आता है बेटा थर्टी टू नंबर। अब क्वेश्चन बहुत है जी, क्या करें। देखिए कहते हैं lead sulphate from the lead nitrate solution and dilute sulphuric acid. तो लेड नाइट्रेट को डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड से मिला दो, एक दूसरे को रिप्लेस कर देंगे, भाई हमारा आंसर तैयार हो जाएगा। Copper sulphate from copper and concentrated sulphuric है, जब कॉन्सेंट्रेटेड की बात करते हैं तो पानी और सल्फर डाइऑक्साइड जरूर बनता है, ध्यान रखें इस बात का। लेड को मैं अब आप अब आप बार बार मुझे बोलोगे मैं ऐसे बोल रहा हूं, बट आप खुद देख लीजिए कितनी बार कॉपर सल्फेट, लेड क्लोराइड, भाई बार बार आपको चीख चीख के बोल रहा है कि यार ये इक्वेशन इंपॉर्टेंट है, ये पूछी जाती है, इसलिए ढंग से उनको रिवाइज करिए।
अब लेड क्लोराइड की बात कर रहा है from lead nitrate solution and sodium chloride solution की बात कर रहा है। लीजिए, हमने पहले भी अभी ये किया है। उसका ammonium sulphate from the ammonia, अरे देखो अमोनिया को सल्फ्यूरिक एसिड से बनाएंगे तो अमोनियम सल्फेट ही तो बनेगा ना। तो उसके बाद आता है कि, अ, sodium chloride from sodium carbonate solution and यार दोनों को मिला दो, बस गाली खत्म, मिला दिया, ये बन गया। हाँ, लेकिन बायो प्रोडक्ट्स हमेशा याद रखें, जैसे सल्फ्यूरिक एसिड की बात करते हो सल्फर डाइऑक्साइड बन गया, कार्बोनेट को जब भी मैंने देखो एसिड से मिलाया ना कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हुआ है। तो ये छोटी छोटी बातें अगर याद रखोगे तो कभी गलती होती नहीं है इसमें। अब हमें बात करनी है क्वेश्चन नंबर 33 की, और 33 के अंदर बोलता है कि which of the following method A B C D और E is generally used for preparing the chloride listed below from 1 to 5। Okay, ये 1 टू 5 दिए हुए हैं, तो इनमें से हम क्या यूज करेंगे, और एक बारी में एक ही बार यूज करना है इसको, ठीक है। अब देखिए सबसे पहली बात, अगर आयरन टू क्लोराइड की बात कर रहा है तो इसके लिए हम action of an acid on an oxide और कार्बोनेट का इस्तेमाल करेंगे, यही करेंगे अपना। जैसे मान लीजिए, हाँ यही वाली बात है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है आयरन टू क्लोराइड। अब इसके लिए हमने action of an acid on an metal का इस्तेमाल कर लिया। डायरेक्ट कॉम्बिनेशन बार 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 आता है ये, डायरेक्ट कॉम्बिनेशन हमने यहाँ पे इस्तेमाल कर लिया, ठीक है। प्रेसिपिटेशन जो है वो आपका डबल डिकम्पोजिशन बेसिकली, वो लेड, जब भी लेड वर्ड आ जाता है ना बेटा, वो प्रेसिपिटेट के फॉर्म में ही यूज होता है, तो प्रेसिपिटेट की तरह यूज किया करो इसको। और लास्ट बेटा हमारे पास आया था न्यूट्रलाइजेशन में सोडियम क्लोराइड आपका तैयार होता है। देखिए अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 34 की। अब 34 के अंदर हमारे पास 5 पार्ट दिए हुए हैं। अब वो कहते हैं कि कुछ मेथड्स आपको दिए हैं जो लैब में हम यूज करते हैं, जैसे कि मेटल को एसिड से रिएक्ट करा दिया, कार्बोनेट को एसिड से रिएक्ट करा दिया, या प्रेसिपिटेशन कर दिया जिसको डबल डिकम्पोजिशन कहते हैं। आ, फिर या फिर डायरेक्ट कॉम्बिनेशन हम करते हैं। डायरेक्ट कॉम्बिनेशन हम कहाँ करते हैं, आयरन थ्री क्लोराइड के अंदर। देखो फिर से आ गया ना। और साथ में बात हम करते हैं टाइट्रेशन की। तो अब इसने बोला है कि इन सॉल्ट्स को आपने प्रिपेयर करना है, मेथड बता दीजिए क्या है। अमोनियम सल्फेट टाइट्रेशन के थ्रू ये आपका होगा, तो जिसके अंदर हमारे पास अमोनियम हाइड्रोक्साइड है, H two S O four से रिएक्ट करा दीजिए और आपको आपका रिक्वायर्ड आंसर मिल जाएगा। फिर कहता है नेक्स्ट है कैल्शियम सल्फेट, कैल्शियम सल्फेट ये प्रेसिपिटेशन की बात आएगी, डबल डिकम्पोजिशन या जिसके अंदर कैल्शियम कार्बोनेट का इस्तेमाल होगा, एच टू एस ओ फोर से रिएक्ट कराया जाएगा और आपके पास कैल्शियम सल्फेट, एच टू ओ और कार्बन डाइऑक्साइड तैयार हो जाएगा। आयरन थ्री, भाई थ्री जब <laughs> आयरन वो भी, तो सीधी सी बात है डायरेक्ट कॉम्बिनेशन की बात करेंगे। एफ ई ये हीटेड फॉर्म में है, ये ड्राई है, मिला दो बन गया। उसके बाद नेक्स्ट है बेटा lead night, lead nitrate, simple सी बात है। अब यहाँ पर सबसे पहली बात, हम यहाँ पे लेड कार्बोनेट लेंगे, उसको एसिड, एसिड जो है नाइट्रिक एसिड उससे रिएक्ट करवाएंगे, जैसे रिएक्ट करवाया हमारे पास हमारा रिक्वायर्ड आंसर आ जाएगा। अब हम बात करते हैं बेटा लास्ट पार्ट की, दैट इज जिंक सल्फेट। अब जिंक सल्फेट के अंदर हम मेटल और एसिड को मिला देंगे और हमारा रिक्वायर्ड आंसर हमें मिल जाएगा। आई होप आपको ये अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, है ना। चलिए अब आप लेके चलता हूँ आपको बेटा 35 नंबर पे। अब देखिए सिंपल सी बात है, यहाँ बोलता है कि match the following, acid salt contain only ions, sodium hydrogen sulphate contain only molecules, contain ions and molecules. Okay, तो देखिए सोडियम हाइड्रोजन सल्फेट जिसमें हाइड्रोजन प्रेजेंट है, प्रेजेंट होने की वजह से ये बन गया बेटा हमारे पास एसिड सॉल्ट बन जाता है। डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड, ये बेटा आपका बन गया कंटेन ओनली आयंस, इसमें ये डिसोसिएट हो जाता है, ये कंटेन आयंस होते हैं। कार्बन टेट्राक्लोराइड जो डिसोसिएट नहीं होता, ये पूरा मॉलिक्यूल ही होता है, तो सी पार्ट आ गया। और फिर अमोनियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन, कुछ आयंस कुछ मॉलिक्यूल्स, और ये है आपका रिक्वायर्ड आंसर। आप देख सकते हो आपके सामने सारा कुछ डिटेलिंग में दिया हुआ है। देखिए अब हम बात करेंगे अपने आखिरी क्वेश्चन की, that is classify the solution of the following as acid. Okay, नीचे दिए गए जो है ना, इनमें से बताओगे एसिड कौन सा है यार, बेसिस कौन सा है, सॉल्ट कौन सा है, ये हमें बताना है। अमोनियम हाइड्रोक्साइड ये हमारा बेस होता है, बेरियम क्लोराइड ये हमारा सॉल्ट है, सोडियम क्लोराइड सॉल्ट है, सोडियम हाइड्रोक्साइड बेस है, H two S O four acid है, H N O three acid है। फिर कहते हैं कि एक ऐसा रिएजेंट चूज करो जिससे हम डिस्टिंग्विश कर सकें कि H two S O four कौन सा है और एच एन ओ थ्री कौन सा है। बेरियम क्लोराइड, बेरियम क्लोराइड को जब आप H two S O four से रिएक्ट कराते हो तो एक व्हाइट प्रेसिपिटेट आपका बनता है जो कि है बेरियम सल्फेट का, ठीक है, वो आपको मिलेगा। और, और एच एन ओ थ्री में कोई भी ऑब्जर्वेशन नहीं मिलती, जिसकी वजह से मैं आसानी से डिस्टिंग्विश कर सकता हूं कि ये मेरा H two S O four है कि एच एन ओ थ्री है। बाकी इसके आंसर देखिए आपके सामने है, ये पहले पार्ट का आंसर और ये आ गया आपके दूसरे पार्ट का आंसर। आई होप आपको ये सारे क्वेश्चन और उनके आंसर अच्छी तरह समझ में आ गए होंगे, ठीक है। तो आज के लेक्चर के अंदर हमने एसिड बेस एंड सॉल्ट्स के जितने Previous Year Question थे हमने टिल uh, 2018 तक हमने डिस्कस कर लिए हैं। अब अगले लेक्चर के अंदर 2019 से लेके 2021 तक आए हुए जो क्वेश्चंस हमारे पास होंगे उनको मैं डिस्कस करने वाला हूं, वो भी काफी हैं। और नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपका ये पूरा चैप्टर जो है previous year question on the basis of acid base and salts वाला, ये आपका खत्म हो जाएगा। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज इसको लाइक करें या अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी क्या करें, और अगर आप नए हो तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। और आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू सो मच।